अलो फ्रेंड्स स्वागत है देव हुमी एजुगेशन पॉइंट पर दोस्तो अगले वर्स उननीश हजार नौकरियों का वादा यहाँ पर उत्राखंड के मुख्यमंत्री साहब ने कर दिया है अब यह स्थिति वही आ गई है अगर आपको याद हो तो जो पिछले साल के कर दी गई और जिनको कंड़क्ट कराया गया उनका क्या हाल हुआ किस तरीके से कंड़क्ट कराई गई वो आप भी जानते हैं हम भी जानते हैं पूरा प्रदेश जानता है ठीक है वीडियो वीडियो में लोगों ने धरने प्रदर्शन किये बहुत अपने अपने स्थर से उसका विरूद किया और जब चैट वैट वगरा जारी हुई तब जाके सरकार ने जांच के आदेश दिये ठीक है यानि कि कुल मिला कि जो भी है अभी इसमें जो भी इस्थिति पैदा हो रही है वो काफी दुखत है अभी कुछ और भर्तियों को रद्द करने की आपर निरस् प्रक्रिया क्या रह सकती है उत्रकंटे में नए साल पर 19,000 नौक्रियां मिलने वाली 7,000 नौक्रियों की भर्ती प्रक्रिया इस साल दिसंबर तक पूरी हो जाएगी ये बाद मुख्यमंद्री पुषकर सिंग धामी ने टनकपुर में सनिवार को रोजगार मेले के सुब अ इनके पूरा होते ही विभिन्य विभागू में रिक्त 19,000 पदों बर भर्तिया निकाली जाएंगे इन पदों को भरना उनकी प्राथ मिकता है तामी ने कहा कि वैसे विवस्ता की जाएगी कि भर्तियों में अनियमित्ता करने की कोई हिम्मत नहीं करेगा अधिनस्त सेवा च नहीं करेगा कम से कम ऐसा हो या ना हो लेकिन इस लाइन को पढ़ने के बाद थोड़ी देर जहन में शुकून तो जरूर आ जाता है विभिन्य यूजनाओं का लोकारपन और सिलानियास इनुने किया मुक्यमंद्य पुसकसिंग धामिन टनकपूर में चंपाव जले के विक लोकारपन और सिलानियास किया उन्होंने अधिकारियों को निर्मानाधीन विकास योजना को जल्द धरहतल पर उतारने के लिए तेजी से प्रियास करने के नर्देश दिये तामी ने साफ तोर पर कहा कि चमपावत को आदर्स जिला बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी प्रदर्शनी नहीं उसको एक तरह के सरकष आप कह सकते हैं ठीक है अगर किसी लोगों को यहां से कुछ फाइदा हुआ है तो बहुत अच्छी बात है उन लोगों को कमेंट करके बाकी लोगों को भी मोटिवेट करना चाहिए कि यहां पर जरूर आप लोगों के सपने पूरे हो सकते हैं मुक्यमंदी धामी ने कहा कि राजी में चल रही भरती में करवड़ियों को उनकी सरकार ने गंभिर तरसे लिया है प्रतियों की प्रिक्षाओं में अब किसी भी प्रकार का भरहष्टाचार पर खास बरदास्त नहीं किया जाएगा स्टी एफ और विजिलेंस भरती घोटाले के आरोपियों पर सिकंजा कस रही है जिसमें अब तक 45 आरोपियों को ग्रिफतार कर चुक किया जा चुका है सियम ने कहा कि वे विश्वास दिलाते हैं कि जब तक अंतिम आरोपियों की ग्रिफतारी नहीं हो जाती तब तक यह जारी रहेगी दोस्तो साधी साथ मैं आपको बता दो कितनी भरतियां पिछले साल निकली और कितनी भरतियां जो है रद्ध हो चुकी है तो देखें ये हाल है आयोग की नाकामी का तो उससे आयोग की नाकामी की वज़े से 35% जो भरतियां थी शरकारी भरतियां रद्ध होगी 19,000 में से 7,000 भरतियां रद्ध होगी 8 साल में मातर 10,000 लोगों को ही नौकरी दी गई 12,000 से अधिक जांच के दाइरे में इन पर लटक रही है तलवार और 88 सी परिक्षाय आयोग 2015 से अब तर अब आपको ये सारी चीज़ा आपको हमने पता बता दिया है अब इस पर जो L.T. चौइनित अभिरती है ठीक है वो नियुक्ती को लेकर के सित्म भरति से परदर्शन कर रहे है लेकिन अभी उनके भरतियों को अब रद्ध यहां पर किया जा रहा है उनके साथ भी कहीने कहीं ये दुख की बात है लेकिन अगर दूसरा पक्ष देखें जो दूसरा पक्ष कहता है ये धांदली से अनीमित्ताओं से अगर कोई भरती होते ही वो भी सही नहीं है साल 2014 में गठी दुटाखंदर जेवा चैन आयोक अपने 8 साल के सबर में कुल 10,000 इवाओं को ही रोजगार दे पाया है जबकि आयोक की नाकामी से इस करीब इस दौरान करीब 7,000 पनों की भरती अब तक खारिज हो चुगी है या होने के कगार पर इनमें ऐसे मामले भी शामिल हैं जिसमें अंतिम चैन के बाद परिक्षा रद्द कर दी गई तो अब देख सकते हैं या पर आपको पता है वेविन्द परकार की जो अनिमे ताय हैं उससे इतनी भरतियां रद्द होई है साथ हजार भरतियां रद्ध होगी उननीस हजार में से अब सोच सकते हैं आप तो इस तरखी की जो स्थितियां पे पैदा हो रही है उमीद करते हैं कि बहुत जल्दी ये सौट आउट को कुछ अच्छा देखने को मिले आप लोगों को हम लोगों को हमारे साथ साथ प्रदेश के बाकी बिरेजगाय युवाओं को जो निरंतर परिक्षाओं के तैयारियों में जूटे हुए हैं तो दोस्तों इस वीडियो में इतनी इंफॉर्मिशन थी हाँ एक इंफॉर्मिशन और आई है जो परिदान सबाब भरतियों कर्मियों की बरखास्तिगी थी उस पर फिलहाल जो हाई कोड़ ने रोग लगा दे यह जानकरी पर आपको मिल गई होगी लेकिन अभी इनको दुबारा से जो है जो है जो है कराया जाए क्या करा जाए इस पर भी बात जो है साप नहीं हो पाई है लेकिन हाँ इनको हाई कोड से इनकी बरखास्तिगी रोग दी गई है बरखास्त होने से इनको रोग दिया गया है तो इस बात पर थोड़ा सापने जो है निगाह बनाए रखे हम नेक्स्ट वीडियो मिलेगे तब तक के लिए धेर सारी शुपका मैं आप सभी को जैहिंद